नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Vinu education point में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं 2010 से 2023 तक हुए सभी एग्जाम में पूछे गए हिंदी का प्रश्न, जो कि दोस्तों सभी क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ये क्वेश्चन रामबाण साबित होने वाला है। दोस्तों इस बार बहुत ही ज़्यादा वैकेंसी है, इसलिए आपको नौकरी हर हाल में यहाँ पे लेना है, वर्दी को लेकर ही लौटना है। इसलिए दोस्तों आप ज़्यादा से ज़्यादा रिवीजन कीजिए, क्योंकि दोस्तों अब एग्जाम में ज़्यादा समय नहीं बचा हुआ है। दोस्तों मैं इस बार मनाऊंगा भगवान से कि आपको एक सीट मिले, आपका सिलेक्शन 100% हो जाए। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आप अगर इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड वीडियो को दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। चलिए दोस्तों वीडियो की शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, कह रहा है कि मनोयोग का समानार्थी क्या होता है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अवधान। क्या होता है दोस्तों? अवधान, ध्यान रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, अचल का दोस्तों अनेकार्थी शब्द क्या है? तो दोस्तों ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, अटल। अचल का दोस्तों अनेकार्थी क्या हो जाएगा? अटल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, कह रहा है कोष का अनेकार्थक शब्द नहीं है। दोस्तों क्या कर रहा है, कोष का इसमें से अनेकार्थक शब्द नहीं है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर खाली, ये जो है इसका अनेकार्थक शब्द नहीं है, बाकी स्थान, मियान और खजाना दोस्तों है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, कह रहा है बहाव शब्द में प्रयुक्त प्रत्यय दोस्तों क्या है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर मारेंगे ऑप्शन नंबर सी, आओ। क्या है दोस्तों? आओ। यहाँ से लास्ट वाला क्या होता है दोस्तों? प्रत्यय होता है, तो आओ जो हो जाएगा बहाव सबका प्रत्यय हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, कारण निम्नलिखित में से कौन सा शब्द कृदंत प्रत्यय से बना है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, बिकाऊ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, कह रहा है कि पुरोहित में उपसर्ग क्या है? दोस्तों पुरोहित में उपसर्ग क्या है? दोस्तों शुरू का वर्ड क्या होता है? प्रो उपसर्ग होता है, लास्ट का प्रत्यय होता है। तो पुरोही का दोस्तों क्या होगा? पुरुह, ऑप्शन नंबर दोस्तों बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, कह रहा है कि कौन सा शब्द उपसर्ग आचार शब्द से पूर्व लगने पर उसका अर्थ दोस्तों क्या होता है? जुल्म हो जाता है। ठीक है दोस्तों, तो इसका राइट आंसर देखेंगे ऑप्शन नंबर बी, अति दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, कारण निर्वाह में प्रयुक्त उपसर्ग दोस्तों कौन सा है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, निह। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, करें निम्न में से किस शब्द में प्रत्यय का प्रयोग हुआ है? तो दोस्तों इसका right answer option number D, धनिक। ईक जो है दोस्तों इसमें प्रत्यय शब्द हो जाएगा, तो धनिक, option number D. Next question देखेंगे, कह रहा अतीव शब्द में निम्नलिखित में से कौन सा उपसर्ग है? तो दोस्तों ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अति।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, करे चिरायु शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग दोस्तों कौन सा है? तो इसका राइट आंसर चीर दोस्तों, option number B. Next question, अ उपसर्ग से बना शब्द दोस्तों इनमें से कौन सा है? तो ये हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए अचेत। चेत में दोस्तों अ उपसर्ग है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, करे पड़ी उपसर्ग में कौन सा शब्द जोड़े जिसमें, जिससे दोस्तों उसका अर्थ जो है क्या हो जाएगा, छोड़ना हो जाए। क्या हो जाए, छोड़ना हो जाए। तो दोस्तों ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, छोड़ना हो जाए, हार। दोस्तों हार जोड़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, करे लैंगिक लौकिक शब्द में दोस्तों प्रत्यय है, लौकिक शब्द में प्रत्यय क्या है? तो दोस्तों ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इक, लोक इक, इक जो है दोस्तों प्रत्यय हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, करे गमन शब्द को विपरीतार्थक बनाने के लिए दोस्तों किस उपसर्ग का प्रयोग करेंगे? आ दोस्तों गमन आ, तो आगमन दोस्तों हो जाएगा, गमन चला गया, आगमन आ गया, तो ऑप्शन नंबर दोस्तों बी आ जोड़ेंगे शुरू में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, करा अनुरोध आग्रह अनुरोध विनयपूर्वक याचना जो है दोस्तों आग्रह का आशय है। तो दोस्तों ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी अधिकार भावना से उद्भूत याचना। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, करा अनुसंसाधन, अनुसंधान का समानार्थी शब्द क्या होता है दोस्तों? अनुसंधान है दोस्तों, अनुसंधान नहीं है, अनुसंधान। तो इसका समानार्थी अर्थ यानी कि समान शब्द दोस्तों इसके कौन सा है? तो ये हो जाएगा खोज। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, कह रहा है कि अवधि का समानार्थी दोस्तों क्या होगा, यानी अवधि के दोस्तों इसमें से समान कौन है? ये हो जाएगा दोस्तों समय, option number C. Next question देखेंगे दोस्तों, कह रहा है अहंकार शब्द, अहंकार का जो अर्थ है दोस्तों आत्मा ज्ञान का घमंड, जबकि दर्प का दोस्तों अर्थ क्या होता है? दर्प का अर्थ दोस्तों हो जाता है भौतिक घमंड, भौतिक घमंड को हम लोग दर्प कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, कर दोस्तों आमंत्रण का अर्थ बुलाना तथा निमंत्रण का अर्थ क्या होगा? तो दोस्तों ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर अच्छी तरह से बुलाना। ध्यान रखना दोस्तों, ये सब क्वेश्चन इसी टाइप का क्वेश्चन पूछा जाता है और ये जो भी क्वेश्चन है दोस्तों यह प्रीवियस ईयर में किसी न किसी एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है, तो इसलिए दोस्तों यहीं से क्वेश्चन आएगा। आप ध्यान से पूरा वीडियो को देखिए और दोस्तों वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा एवं दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो चलिए देख, देखते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन। कह रहा है गृह का अर्थ दोस्तों घर या निवास, जबकि ग्रह का अर्थ क्या होता है? तो दोस्तों ये हो जाएगा नक्षत्र, ऑप्शन नंबर डी।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, करा दोस्तों श्रम परिश्रम का अर्थ शारीरिक मेहनत, जबकि परिश्रम का अर्थ दोस्तों हो जाएगा डी शारीरिक और मानसिक मेहनत। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, कह रहा है अंगरक्षक का तद्भव क्या होगा? दोस्तों अंगरक्षक का तद्भव क्या होगा, ध्यान से देखेंगे, इसका राइट आंसर हो जाएगा अंगरक्षा, अंगरखा, ऑप्शन नंबर दोस्तों सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, कह रहा है कि अगहन का तत्सम रूप दोस्तों क्या होगा? अगहन का तत्सम रूप क्या होगा? तो ये हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी अघा अग्रहयन। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, करा आद्रक, आद्रक का तत्सम शब्द दोस्तों आग्रह जो है दोस्तों, आद्रक जो है दोस्तों तत्सम शब्द है, तो दोस्तों इसका तद्भव क्या होगा? तो दोस्तों ये हो जाएगा अदरक, option number C. Next question देखेंगे, कह रहा है कर्ण का दोस्तों तद्भव, तद्भव रूप दोस्तों क्या होगा? तो ये हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर कान, कर्ण का कान। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, कर्ण निम्न में से तद्भव तत्सम का कौन सा युग्म सही नहीं है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर मारेंगे डंडा डंडा, option number D. Next question कह रहा है दोस्तों निम्न में से तत्सम तद्भव, तद्भव का सही जोड़ा नहीं है, तो दोस्तों ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए उष्ट्र और ऊँट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, कह रहा है भूख शब्द का तत्सम शब्द क्या है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा बुभुक्षा। क्या हो जाएगा? बुभुक्षा, option number B. Next question देखेंगे, कह रहा है दोस्तों संस्कृत के शब्द जो हिंदी में ज्यों का त्यों प्रयुक्त होते हैं दोस्तों क्या कहलाता है? तो दोस्तों देखेंगे इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, तत्सम शब्द कहलाता है। क्या कहता था? जो ज्यों का त्यों रहता है उसे तत्सम कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, कह रहा है फूल का पर्यायवाची शब्द इसमें से दोस्तों कौन नहीं है? तो इसका right answer option number D Tanuja. दोस्तों फूल का पर्यायवाची शब्द सुमन, कुसुम और पुष्प, ये सब फूल का है और तनुजा फूल का नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, वीणा पानी का पर्यायवाची शब्द दोस्तों क्या है इसमें? इसका राइट आंसर बी सरस्वती। वीणा पानी हम लोग जानते हैं दोस्तों सरस्वती माता को बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में से निम्न में दिए हुए शब्दों में भिन्न अर्थ वाला शब्द दोस्तों आपको चुनना है। माना कि दोस्तों अगर इसमें बोल रहा है कि कौन एक अलग है, तो देखेंगे दोस्तों सूर्य का दोस्तों भास्कर, दिवाकर और दोस्तों रवि, ये सब किसका सूर्य का क्या है पर्यायवाची शब्द, लेकिन सुधाकर ने ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, कह रहा है मीन का पर्यायवाची शब्द क्या है? मीन दोस्तों ऑप्शन नंबर सी क्या है? मत्स्य, मछली को हम लोग बोलते हैं मीन भी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, दीन का पर्यायवाची शब्द इसमें से कौन नहीं है? तो दोस्तों ये हो जाएगा दीन, ऑप्शन नंबर बी। दीर्घी का न दीन ये नहीं है दोस्तों, दिवस बोल सकते हैं, बार बोलेंगे, बासर, ये सब दीन का पर्यायवाची शब्द है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखें दोस्तों, कह रहा है भुजंग का पर्यायवाची शब्द इसमें से कौन है? तो दोस्तों ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी सर्प, सांप को भुजंग यानी कि सर्प, option number C. Next question देखेंगे, खैर का पर्यायवाची शब्द दोस्तों, खर का पर्यायवाची शब्द इनमें से है। तो दोस्तों ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी गधा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, कह रहा है कि स्तन्य का पर्यायवाची शब्द इनमें कौन सा है? तो दोस्तों ये हो जाएगा डी दूध, स्तन्य का दूध। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, कह रहा है कि तरनी का पर्यायवाची शब्द इनमें से कौन सा है? दोस्तों ये हो जाएगा ए सूर्य। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, का अनिल का पर्यायवाची शब्द इसमें से कौन सा है? तो दोस्तों ये हो जाएगा पवन, अनिल पवन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें दोस्तों, कह रहा है समुद्र मंथन करना का अर्थ क्या होता है? तो दोस्तों ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी कठोर परिश्रम करना। समुद्र मंथन, समुद्र जानते हैं दोस्तों कितना बड़ा होता है, उसका मंथन कर रहा है, मतलब क्या दोस्तों वो जो व्यक्ति है वो बहुत कठोर परिश्रम कर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें दोस्तों, कह रहा है अंतड़ियों में बल पड़ना का अर्थ क्या होता है? आंतड़ियों में बल पड़ना, दोस्तों आंतड़ी जो होता है मानव का उसमें बल पड़ना, तो क्या हो जाएगा दोस्तों इसका राइट आंसर बी हो जाएगा, बहुत हंसना। बहुत हंसते हंसते देखते हैं बघा लग जाता है दोस्तों हम लोग को छाती में, तो वही हो गया आंतड़ियों में बल पड़ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, कह रहा है कि कच्चे घड़े पानी भरना का दोस्तों अर्थ क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी ठीक ढंग से काम न करना, मतलब कि जैसे का तैसे काम करना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, कह रहा है विहगम, विहंगम दृष्टि का अर्थ क्या होता है दोस्तों? तो ये हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी समग्र दृष्टि, option number C. Next question देखेंगे दोस्तों, कह रहा है कि पुत्र हरकतों से तंग आकर पिता ने उसे डैश किया, तो ये हो जाएगा दोस्तों तिलांजलि दे दिया, option number C. Next question देखेंगे दोस्तों, कूप मंडूक होना का अर्थ क्या होता है? कूप मंडूक होना का अर्थ दोस्तों क्या होता है? ये हो जाएगा दोस्तों सी अत्यंत सीमित ज्ञान होना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, कह रहा भागीरथी प्रयत्न का अर्थ दोस्तों क्या होता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर बी हो जाएगा असाधारण प्रयत्न। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, कह रहा घुटने टेक देना, घुटने जो दोस्तों टेक देता है तो ये हो जाएगा दोस्तों हार मान लेना, हार मान लेना, घुटना टेक देना होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, कह रहा है काम काज में मेरा कोरा होना, काम काज में दोस्तों कोरा होना का अर्थ क्या होगा दोस्तों? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी काम न जानना, काम न जानना दोस्तों, काम काज में कोरा होना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, कह रहा है चादर के बाहर पैर पसारना, चाहर चादर के बाहर दोस्तों पैर पसारना, ये हो जाएगा दोस्तों क्षमता से अधिक व्यय करना। ठीक है दोस्तों, इसीलिए बोलता है दोस्तों जितने चादर है उतना पैर पसारना चाहिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, कह रहा है कि गुण के, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, कह रहा है कि गुण के विरुद्ध नाम हो, कौन सी लोकोक्ति का प्रयोग किया गया है इसमें? तो ये हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, आंख का अंधा नाम नैन सुख, नाम नैन सुख। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे उसका, निम्न में अशुद्ध वर्तनी का शब्द कौन सा दोस्तों नहीं है? तो इसका राइट आंसर मारेंगे ऑप्शन नंबर डी, नीरस। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, कह रहा है निम्न में अशुद्ध वर्तनी का अर्थ दोस्तों नहीं है, तो इसका राइट आंसर मारेंगे ऑप्शन नंबर बी, नारी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, कह रहा है दोस्तों शुद्ध वर्तनी इसमें से कौन सा है? तो दोस्तों इसमें देखेंगे तो ये हो जाएगा सुंदरता, option number C. Next question, शुद्ध वर्तनी का कौन सा शब्द है? तो दोस्तों ये देखेंगे इसका राइट आंसर ये हो जाएगा विनती, विनती करना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, निम्न में से शुद्ध वर्तनी का अर्थ कौन सा है? तो दोस्तों इसमें हो जाएगा भगवत प्रेम, भग, भाग, भगवत प्रेम, भगवत प्रेम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, कह रहा है कि निम्न में अशुद्ध वर्तनी का दोस्तों चयन कीजिए, तो ये हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ढाका, ढकोसला, ढकोसला करना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, निम्नलिखित में से अशुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए, तो दोस्तों ये हो जाएगा सौंदर्यता। ये सब सही है, सुंदर, सौंदर्य और सुंदरता दोस्तों सही है, सुंदरता गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, कह रहा है कि शुद्ध वर्तनी का दोस्तों चयन कीजिए, ये हो जाएगा दोस्तों परकथन, परकथन, ये सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, कह रहा है कि कौन शब्द में वर्तनी सही है, तो ये देखेंगे दोस्तों इसका राइट आंसर ए हो जाएगा तदोपरांत। क्या हो जाएगा? तदोपरांत, option number A. Next question देखेंगे दोस्तों, कह रहा है कि निशाचर में कौन सा समास है, तो देखेंगे दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, बहुव्रीहि समास है। ध्यान रखना, यहाँ से निशाचर दोस्तों कितना बार पूछा गया, निशाचर बहुव्रीहि समास है, ध्यान रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, कह रहा है कि पाप पुण्य में कौन सा समास है, पाप और पुण्य में कौन सा समास है दोस्तों, दो क्या है, अलग अलग है, द्वंद्व। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, कौन सा शब्द दोस्तों बहुव्रीहि समास का सही उदाहरण है, तो देखेंगे दोस्तों इसका राइट आंसर सी, पंचानंद दोस्तों जो है बहुव्रीहि समास का उदाहरण। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, नरोत्तम में कौन सा समास है, नरोत्तम, नरो उत्तम, तो दोस्तों इसका राइट आंसर उत्तम पुरुष। Next question option number B. Next question, Panchavati में दोस्तों कौन सा समास है, पंच, पंच लगा हुआ दोस्तों, तो यहाँ क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए दुगु, जो नंबर संख्या होता है दुगु। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, कह रहा है कि दुगु समास में चयन की, जिसमें दुगु समास कौन सा है दोस्तों, तो अभी बोले क्या होगा, जो जिसमें दिन दिनांक लगा रहता है दोस्तों, सप्ताह, जैसे सप्ताह क्या हो गया, दिन सात दिन का, तो ये हो जाएगा दोस्तों सप्ताह द्विगु समास है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जितेंद्र में कौन सा समास है दोस्तों? जितेंद्र, ये हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी बहुब्रीहि समास। जितेंद्र जोर इंद्र, यानी कि बहुत, आ, ये हो जाएगा दोस्तों बहुब्रीहि समास। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे नील कमल में कौन सा समास है? बहुत बार एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है नील कमल दोस्तों, ये हो जाएगा कर्मधारय समास। नेक्स्ट क्वेश्चन, गौशाला कौन सा समास है? गौशाला में कौन सा समान है दोस्तों? ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए तत्पुरुष, गौशाला। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, कह रहा मुख दर्शन में कौन सा समास है? मुख से दर्शन, तो ये हो जाएगा दोस्तों तत्पुरुष। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है वनवास में सही समास का विग्रह कौन सा है? तो ये हो जाएगा दोस्तों सी हो जाएगा वन में बास, वन में बास। नेक्स्ट क्वेश्चन, अव्ययी भाव समास का उदाहरण इसमें से दोस्तों कौन सा है? तो ये हो जाएगा प्रतिदिन दोस्तों, प्रतिदिन, प्रत्येक और क्या बोलते हैं इस टाइप का जो भी रहेगा दोस्तों, प्रतिदिन हो गया, तो ये हो गया दोस्तों अव्ययी भाव समास का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, कौन सा अव्ययी समास का दोस्तों उदाहरण है? तो ये हो जाएगा दोस्तों सी मन माना, मन माना। नेक्स्ट क्वेश्चन, तत्पुरुष समास का इसमें से कौन उदाहरण है? तो इसका राइट आंसर मारेंगे डी दीन दया, दीननाथ, दीनानाथ। नेक्स्ट क्वेश्चन, दीनानाथ में दोस्तों कौन सा समास है? अभी देखें कौन सा है, तत्पुरुष, option number C. Next question देखेंगे, कर तरनी तनुजा कट तमाल तरुवर छाए में, तो कौन सा अलंकार है दोस्तों? तो ये हो जाएगा अनुप्रास, यानी ऑप्शन नंबर दोस्तों ए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, चरर मरर खुल गए अरर रव स्फुटों में, स्फुटों से, तो इसका कौन सा अलंकार है इसमें? तो ये हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए अनुप्रास इसमें भी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, कर रहीमन जो गीत गीत रहीमन जो गति की दीप, दीप की कुल कपूत गति सोए, मतलब क्या दोस्तों, रहीमन जो गति दीप की कुल कपूत गति सोए, बारे वारे उजियारे लगे ब अंधेरा होए। तो दोस्तों ये क्या हो जाएगा, ये बोल रहा है कौन सा अलंकार है, तो दोस्तों इसमें राइट आंसर मारेंगे डी श्लेष, क्या मारेंगे श्लेष। नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है कि तीन बेर खेत खाती थी वे तीन बेर खाती है में कौन सा अलंकार है? तो दोस्तों ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यमक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन शब्द शब्द अलंकार नहीं है? तो दोस्तों ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी उपमा।
दोस्तों हिंदी में कम से कम दोस्तों पाँच से सात क्वेश्चन पूछा जाता है, कभी-कभी दस भी पूछता है, तो इसलिए आपको कम से कम उसमें 75% क्वेश्चन को सही करना है। इसलिए आप ज़्यादा से ज़्यादा रिवीजन कीजिए, टॉपिक को अच्छे से समझिए। और दोस्तों और इस वीडियो को भी शेयर कर दीजिए। अगर ये वीडियो दोस्तों आपको पसंद आ रहा है तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों इसी टाइप का क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, कह रहा है तोता डाली पर बैठा है। तोता जो है दोस्तों डाली पर बैठा है, वाक्य में कौन सा कारक है? तो दोस्तों ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा अधिकरण कारक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, मुरली गांव से चला गया। मुरली नाम का जो लड़का है गांव से चला गया, कौन सा कारक है? तो दोस्तों ये हो जाएगा अपादन, मतलब क्या दोस्तों चला गया मतलब बिछड़ रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें दोस्तों, कह रहा है कारक चिन्हों को यह भी कहा जाता है। कारक चिन्ह को दोस्तों और क्या कहा जाता है? तो ये हो जाएगा दोस्तों पर सरंग, पर सरग। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, कह रहा है कि वे उत्तम संस्कारों से हमें दृढ़ करेंगे, वाक्य में कारक का कौन सा प्रयोग हुआ? तो ये हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए करण कारक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, मोहनी ने निबंध लिखा, यह दोस्तों कौन सा वाक्य है? ये हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी संक्रमक क्रिया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, कह रहा है दोस्तों सब ग्रामवासी खजाना लूटने को दौड़ पड़े, इस वाक्य में कौन सी क्रिया है? तो दोस्तों इसमें हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए संयुक्त क्रिया है, मतलब पूर्ण रूप से सभी आदमी जो है उसके पीछे पड़ गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, कह रहा है किस वाक्य में क्रिया वर्तमान काल में है? दोस्तों इसको पढ़ना है, बोलना है कि कौन सा भी वर्तमान में कर रहा है या हो रहा है या जा रहा है, कुछ भी जो भी हो तो वर्तमान में होना चाहिए। तो देखेंगे दोस्तों, कर रहा है उसने फल खा लिए थे, ये चला गया दोस्तों किस में, फ्यूचर में खा लिए, पास्ट में खा लिए थे। नेक्स्ट देखेंगे, मैं तुम्हारा पत्र पढ़ रहा हूँ। दोस्तों ये करंट में बोल रहा है कि मैं पढ़ रहा हूँ तुम्हारा पत्र, यही आंसर हो जाएगा option number B. Next question देखेंगे, कृदंत प्रत्यय किन शब्दों के साथ जुड़ते हैं? कृदंत दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखना इसको। ये हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी क्रिया से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, कर धातु के बाद क्या लगाने से पूर्णकालिक क्रिया बन जाती है? तो दोस्तों ये हो जाएगा कर, कर लगाने से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, भाषा की सबसे छोटी इकाई। दोस्तों पूछा गया क्वेश्चन है भाषा की सबसे छोटी इकाई, तो ये हो जाएगा दोस्तों वर्ण। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, कह रहा दोस्तों अक्षर जो है ध्वनि के किसके अंतर्गत आता है? तो ये हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी संयुक्त वर्ण के अंतर्गत। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है दोस्तों निम्नलिखित में से उच्चारण स्थान के आधार पर कंठ से लेकर मुख विचार में उच्चारित व्यंजन ध्वनियों का सही क्रम दोस्तों क्या है? तो ये हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए कंठ, तालव्य और वत्सय और दंत और ओठ। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा है दोस्तों वर्णमाला जो है दोस्तों किसे कहते हैं? वर्णमाला किसे कहते हैं?
देखेंगे दोस्तों वर्णमाला जो कहते हैं तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दोस्तों डी हो जाएगा, वर्णों के व्यवस्थित समूह को दोस्तों वर्णमाला कहते हैं, ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, कर है निम्नलिखित में से कौन सा स्वर नहीं है? क्या है दोस्तों? स्वर नहीं है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर डी तरह, सॉरी दोस्तों ज्ञा है, यहाँ जो है दोस्तों इसमें स्वर नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, कारण निम्नलिखित में से कौन सा एक संयुक्त व्यंजन नहीं है? तो दोस्तों बी देखेंगे, ये स जो है दोस्तों ये संयुक्त व्यंजन नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, कह रहा है कि नासिक व्यंजन में कौन सा है, नासिक व्यंजन कौन सा है दोस्तों? ये हो जाएगा बी ज्ञा, यहाँ दोस्तों ये जो है नहीं है या। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, कह रहा जिन शब्दों के अंत में अ लग आ आता है उन्हें दोस्तों क्या कहते हैं? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी आकारात कहते हैं, इसको ध्यान रखना दोस्तों पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, कह रहा है कि अनुसा अनुनासिक शब्द का संबंध दोस्तों किससे है? अनुनासिक शब्द जो दोस्तों किससे संबंध है? तो इसका राइट आंसर है नाक और मुंह से। किससे है? नाक और मुंह से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, कह रहा है कि तालम स्व, मूर्धन स्व और दंत स्व ह कौन से व्यंजन कहलाते हैं? तो दोस्तों ये हो जाएगा संघर्षी, option number C. Next question देखेंगे दोस्तों, कह रहा है कि ज्ञा वर्ण किस वर्णों के संयोग से बना है? ज्ञा जो है दोस्तों किस वर्णों के सहयोग से बना है? तो इसका राइट आंसर दोस्तों ज जोड़ य, य, तो ये हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी। दोस्तों ये था आज का हिंदी का क्लास, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सब इसमें दिया हुआ है। एग्जाम में आने की ज़्यादातर संभावनाएं हैं और इसी टाइप का क्वेश्चन पूछा जाता है, इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा आप रिवीजन कीजिए। इस बार वर्दी लेके लौटना है। अगर दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।